ये लोकसभा है और आजादी का अमरित बहुत सो के बाद का ये पहला चुनाव है और एक प्रकार से ये वो 25 वर्थ हैं जो हमारे अमरित काल के 25 वर्थ है और जो 2047 जब आजादी की शताब्दी मनाता होगा एक प्रकार से उन सपनों को साखने है एक बहुत महत्वपुन पड़ाव ये अठारवी लोकसभा है साथ्यों इंडिये सरकार को तीसरी बार देश की सेवा करने का देश वाजचाओ ने आदेश दिया है आउसर दिया है मैं देश वाजचाओं को फिर से एक बार ये आउसर देने के लिए रदेश से आभा रवट्टा करता हूं और मैं देश वास्यों को विश्वास देता हूँ, कि पिछले दो टम में, जिस गती से देश आगे बढ़ा है, समाज के हर क्षेत्र बें, परिवर्तन साफ साफ नजर आ रहा है, पचीश करोर लोगों का गरीबी से भार आना, ये अपने आप, हर भारतिये के लिए बड़ा गर्व का विश्वास आ है, और मैं देश वास्चों को विश्वास दिलाता हूँ, कि अठानवी लोगसभा में भी, हमारे पांच साल के कारकाल में भी, हम उसी गती के साथ उतने ही समर्पन भाव से बिश्व की आशा आकांशाव को पूर्ण करने में कोई कमी नहीं रखेंगे, आज सुबह एंडिये की मिटिंग हुई थी, एंडिये के सभी साथियों ने मुझे फिर से एक बार इस दाईत्यों के लिए पसंद किया है, और सभी एंडिये के साथियों ने राश्पती जी को इसकी जानकारी दी, और राश्पती जी ने मुझे अभी बुलाया था, और मुझे प्रधान मंत्री डगिंजेनेरेटर के रूप में काम कर रहे हैं, एक निवन्त निवक्ति दी हैं और मुझे शपत समारों के लिए और मंत्री परशद के सदस्यों के सूची के लिए, उन्होंने सुचित किया है, मोटे तोर पर मैंने राश्पती जी को कहा है कि हमें नव तारिक शाम को सुविदा रहेगी, अपकी डिटेल तो राश्पती भवन वर्काउट करेगा, और हम तब तक मंत्री परशद की सूची राश्पती जी को सुप्रत करेंगे, उसके बाद सपत्स हमारों होगा, साथियों सरकार एंडिये की एक प्रकार से, एंडिये बान, एंडिये टू एंडिये थ्री, ये एक निरंतरता है, और हमारे संकल्पों को ले करके, सूचाजय प्रतिय के हमारी प्रतिबद्धता को ले करके, और देश के सामने जन के सपनों को पुरा करने के प्रयास के रुप में, निरंतरता को हम और अधिक उर्जा साथ और अधिक व्यापक विजन के साथ आगे बढ़ाएंगे, और समय सिमा में लक्षों को प्राप्त करने के हमारा प्रयास रहेगा, दो हजार चाउदा में मैं बहुत नया था, मुझे अब एक लंबे समय तक इस कायर का अनुभव मिला है, मैं रिट को अनुभव मिला है, और इसलिए हमारे लिए अब तुरंती ही काम को आगे बढ़ाना बहुत ही सरल रहने वाला है, और इस अनुभव लाब भी देश की सेवा करने में मिलने वाला है, इन दस साल के कारकाल के दर्मियान भारत की बैश्विक जो चबी बनी है, दुनिया के लिए एक विश्व बंधू के रूप में भारत उब रहे हैं, इसका मक्सिमम एडवान्टेज अब शुरू हो रहा है, और मुझे पाव इस वाहत है ये पांच वर्ष बैश्विक परिवेश्वी भारत के लिए बहुत उप्यूगी होने वाले हैं, दुनिया अनेक संक्टों से गुजर रही है, अनेक तावों से गुजर रही है, आपदाओं से गुजर रही है, ऐसी विक परिस्थिति दुनिया ने बहुत लंबेर से के बाद देखी है, हर देश इन सारी समस्याओं के बीश आपने आपको बचाए रखना, बढ़ाते रहना, चुनोतियों का डगर डगर पर सामना करा है, हम भारत वाले रोग, भारत वासी, खुद नशीब हैं, कि इतने बेड़े संक्ट आउजुद भी, हम आज विश्व की सबसे तेज गती से बढ़ने वाली एकोनोमी के रुप में जाने गए हैं, ग्रोथ के विश्वी दुनिया में हमारी भावाई हो रही हैं, अब एक स्टेबल गवर्मेंट मिलने के कारण, परिचीत व्यवस्था और नेत्रत मिलने के कारण, दुनिया का भारत के प्रती रुज्वान, भारत के प्रती उनका आना, बहुत तेज गत्री से होने वाला है, और मुझे विश्वान है कि देश के सभी राज्यों को इसका लाब मिलेगा, देश की युवापीडी को सबसे ज़्यादा लाब मिलेगा, विकास के नए उचाईयों को छूने में, एक भागिदारी का मातावरण, आने वाले पाँच साल में बनने वाला है, तो इसी संकल्पों अदर्सों के साथ,